नमस्कार, मैं दीपाली आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ और देखते हैं आज का दिन यानी कि 17 फरवरी 2022 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। मेष राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो सामान्यतः जैसे परिस्थिति चल रही है चलती रहेगी। कंसिस्टेंसी को बस आपको आज के दिन मेंटेन रखना है। लंबे समय की या आज से 2 से 3 महीने की प्लानिंग भी आप आज के दिन करते हुए नजर आ सकते हैं। निवेश करने के संदर्भ में आपके लिए कोई प्लान सामने आ सकते हैं, कोई योजना बन सकती है, कुछ आपके सोच विचार प्रबलतम तरीके से आगे बढ़ सकते हैं। कुल मिलाकर अगर आर्थिक स्थिरता की तरफ आप विचार बनाना चाहते हैं, विचार करना चाहते हैं, आत्मबल में बढ़ोतरी करना चाहते हैं, तो आज का दिन आगे आने वाले 2-3 महीनों के लिए लाभदायक माना जा सकता है। पारिवारिक स्थिरता भी बनी रहेगी, बस अपने आप को और आपको पॉजिटिव करने की देरी है। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। वृषभ राशि वालों, परिस्थितियां आपके फेवर में ऑलरेडी आ चुकी हैं। खासतौर पे अगर मैं रिलेशनशिप स्टेबिलिटी की बात करूं तो काफ़ी लंबे समय के बाद आपके परिवार में ऐसी परिस्थिति आई है जहां पर आप कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंट अपने आप को महसूस कर सकते हैं। परिस्थितियां आपके फेवर में रहेंगी। आ, लंबे समय में अगर आप चाहते हैं कि परिवार के साथ आप कुछ आ, कोई ट्रैवल प्लान कर सकें, कोई हॉलिडे प्लान कर सकें या गेट टुगेदर प्लान कर सकें, जहां पर परिवार में भी जो अस्थिरता आई थी वो भी और मजबूती के साथ आप स्थिरता में बदल सके, तो अब आपको ये राइट टाइम है जब आज के दिन आप प्लान कर सकते हैं। आपके द्वारा लिया गया कोई भी निर्णय आपके परिवार के लिए और भी मजबूती लेकर आ सकता है। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं मिथुन राशि वालों आपको सता सकती है। खासतौर पे आज से अगले 4-5 दिन में विशेष ध्यान रखना है। अगर आपको खान पान में कोई थोड़ी सी भी दिक्कत दिख रही है, यानी कि डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड कोई दिक्कत हो रही है, तो उसको आपको लाइटली नहीं लेना चाहिए। समय समय पर डॉक्टरी परामर्श या सलाह लेते हुए आगे बढ़िए। साथ ही साथ कार्य क्षेत्र में कुछ नई अपॉर्चुनिटी आ सकती है जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक सिद्ध हो सकती है। वो एक पॉजिटिव चेंज आपको अपनी परिस्थिति में या सिचुएशंस में देखने को मिल सकता है। सब तरफ से पॉजिटिविटी बनी रहेगी, मन आपका शांत रहेगा, विचार आपके प्रबल रहेंगे, लोग आपके काम की तारीफ करेंगे। कुल मिलाकर आज का दिन बस स्वास्थ्य संबंधी चिंताओं पे अगर आप फोकस करें, बाकी सारी चीजें तो चलती रहेंगी। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वालों, आज का दिन आपके लिए खर्चों से बड़ा हो सकता है। कुछ ज़्यादा इम्पल्स में आके शॉपिंग नहीं करनी है, कुछ ज़्यादा बड़ा निवेश नहीं करना है, वो भी बिना सोचे समझे। तो अगर आप निवेश करने के इच्छुक हैं कहीं पर प्रॉपर्टी मैटर्स में या गोल्ड में या किसी भी परिस्थिति में, किसी भी सिचुएशन में आप ऐसे हैं जहां पर आपको निवेश करना पड़ रहा है, तो सोच के समझ के रिव्यू करके सभी तथ्यों को फिर करें। साथ ही साथ माता या माता तुल्य किसी सदस्य की तरफ से आपको थोड़ी सी चिंता हो सकती है उनके स्वास्थ्य को लेकर और उनकी परिस्थिति को लेकर।
कामकाज के स्वरूप में अगर मैं बात करूं तो परिस्थितियां जैसी चल रही हैं चलती रहेंगी, कुछ खास उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा। बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। सिंह राशि वालों काबिल तारीफ है जिस तरह से आप अपनी परिस्थितियों को अपने फेवर में लेकर चल रहे हैं, इस तरह से चलते चलिए, चीज़ें, सिचुएशंस, परिस्थिति आपके लिए फेवरेबल बनी रहेगी। लंबे समय से अगर आप किसी लीगल तनाव से या बाधा से जूझ रहे हैं तो अब वहां पर आपको कोई ना कोई नेगोशिएट करने की परिस्थिति या आपके लिए फेवरेबल रिजल्ट्स आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपका पेमेंट्स या पैसे कहीं से रुके हुए हैं तो वो भी परिस्थिति अब रिलीज होती हुई नजर आएगी। कुल मिला के आज का दिन आपके लिए नई परिस्थितियों को या नई अपॉर्चुनिटी को लाकर सामने रख सकता है अगर आप टैक्टफुली दिन की शुरुआत करें तो। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वालों, स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं बैलेंस्ड आउट होती हुई नजर आएंगी। अपने ऊपर काफी ज्यादा ध्यान दे पाएंगे। इमोशनली आज के दिन स्टेबल रहेंगे। परिस्थितियों को गहन शोध करके आप सारे प्रोज एंड कॉन्स को आइडेंटिफाई करके आगे बढ़ेंगे। रिश्तों में प्रगाढ़ता आएगी, कॉन्फिडेंस लेवल, आत्मबल में वृद्धि होगी, पराक्रम में वृद्धि कार्यक्षेत्र में भी आप देखने को आपको मिलेगी। साथ ही साथ सामाजिक साख या प्रतिष्ठा में भी आज के दिन इजाफा होता हुआ देख, देखा जाएगा। कुल मिला के आज का दिन आपके लिए परिस्थितियों से या अपॉर्चुनिटीज अपॉर्चुनिटीज से भरा हुआ हो सकता है। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपको कहीं ना कहीं चिंता में डाल सकता है। परिवार के किसी सदस्य की तरफ से आपको कुछ ना कुछ चिंता हो सकती है, उनकी तरफ से कटु शब्दों का प्रयोग भी हो सकता है। आप हताश या हताशा भी आपको हो सकती है। तो आज के दिन सोच के समझ के संबंधों को आगे लेकर चलना है। शब्दों का प्रयोग सोच के समझ कर करना है। जल्दबाजी में कटु शब्दों का प्रयोग आपकी तरफ से ना हो जो बाद में आपको कहीं ना कहीं परेशानी का सबब बन सकते हैं। इसलिए अगर आपको किसी परिवार के सदस्य से डिस्कनेक्ट हो रहा है, अपने आप को उस अवस्था से दूर करिए, अपने आप को डिटैच करिए, कुछ समय के लिए उस परिस्थिति, उस अवस्था, उस सिचुएशन से दूर चले जाइए। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। वृश्चिक राशि वालों, ट्रैवलिंग आपके लिए इंडिकेटेड है। ये ट्रैवलिंग कार्यक्षेत्र के संदर्भ में हो सकती है। रिलोकेशन भी आपके लिए अगर आप इच्छुक थे तो आपके लिए पॉजिटिविटी ला सकता है। लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव भी अब साझा होता हुआ नजर आएगा। जो लोग अब्रॉड सेटलमेंट के बारे में सोच रहे थे, वहां पर वीजा प्रोसेसिंग की बात करें या डॉक्यूमेंटेशन की बात करें, जहां पर लंबे समय से प्रोसीजरल डिले हो रहा था, वो परिस्थिति भी अब आगे बढ़ती हुई नजर आएगी। साथ ही साथ आत्मबल में वृद्धि होगी। अपने और अपने परिवार के लिए कोई महत्वपूर्ण दृष्टिकोण या तो डेवलप कर पाएंगे, लाइफस्टाइल में चेंज कर पाएंगे या कुछ ना कुछ एक निर्णय ले पाएंगे जो पूरे परिवार के लिए पॉजिटिविटी ला सकता है। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। धनु राशि वालों, आज का दिन आपके लिए कहीं ना कहीं पॉजिटिविटी और ऊर्जा से भरपूर हो सकता है। लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव या विवाद भी अब साझा हो सकता है और आपके लिए विजयी आप हो सकते हैं, आपके लिए विक्ट्री इंडिकेटेड है। साथ ही साथ लंबे समय से चल रहा कोई फाइनेंशियल मैटर जो कि कोर्ट में लगा हुआ है, अगर उससे के साथ आप जूझ रहे हैं तो उसमें भी आपको विक्ट्री देखने को मिल सकती है। कुल मिलाकर जो लोग अपनी आर्थिक स्थिरता को और पॉजिटिव ढंग से सुनियोजित होकर आगे बढ़ाना चाहते हैं, आज का दिन सर्वोत्तम या सर्वोपरि माना जाएगा।
साथ ही साथ बिजनेस विस्तार की या कार्य क्षेत्र में कुछ ना कुछ बदलाव के लिए जो लोग इच्छुक थे वो समय भी अब आपके पक्ष में, कंट्रोल में आ चुका है। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। पारिवारिक स्थिरता मकर राशि वालों बनी हुई है, मन आपका शांत है, पॉजिटिविटी एम्ब्रेस करते हुए जिस तरह से जिस परिस्थिति से आप अपने आप को निकाल कर लाए हैं काबिल तारीफ है। रिश्तों पर अब आपको ध्यान देना जरूरी है। अपने मन को शांत रखिए, पॉजिटिविटी एम्ब्रेस करिए, कंसिस्टेंसी बरतिए और आगे बढ़ते चलिए। आपको सब तरह से अपनी चीज़ों में पॉजिटिव इंडिकेशंस देखने को मिल जाएंगे। लोग आपके काम की तारीफ भी करेंगे, मन आपका शांत रहेगा। लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव भी अब कहीं ना कहीं साझा होता हुआ नजर आएगा, वो भी आपकी सूझबूझ का परिचय देने की वजह से। साथ ही साथ जो लोग इन्वेस्टमेंट करने के इच्छुक हैं अब वो कर सकते हैं। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कुंभ राशि वालों, सिचुएशंस, परिस्थिति, अवस्थाएं आपके फेवर में आ चुकी हैं। सामान्यतः आज का दिन रहेगा, कुछ खास उतार चढ़ाव चीज़ों में देखने को नहीं मिलेगा। जैसे चीज़ें चल रही हैं चलने दीजिए। अपने मन को, अपने विचार को, अपनी, अपने आत्मबल को अपने कंट्रोल में रखिए। साथ ही साथ अपने ऊपर काम करिए। जिस तरह से आपने परिस्थितियों को ढाला है काबिल तारीफ है। बिजनेस में स्थिरता की बात करूं, कार्य क्षेत्र में परिस्थितियां अच्छी होने की बात करूं, दोनों ही तरफ आपको अवस्थाएं, सिचुएशंस, अपॉर्चुनिटीज आज के दिन देखने को मिल सकती हैं या आज के दिन से आगे आने वाले कुछ दिनों, दिनों में उसकी शुरुआत हो सकती है। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। मीन राशि वालों, आज का दिन स्वास्थ्य संबंधी चिंताओं को बढ़ा सकता है, तो आपको आज के दिन स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा सावधान रहने की ज़रूरत है। खान पान पर नियंत्रण रखिए, अपने ऊपर काम करिए। अगर आपको लगता है कि आपको एक्सरसाइज, जिमिंग कुछ ऐसा करना चाहिए जो आपके लाइफस्टाइल को इम्प्रूव कर सके, तो उस पर आप काम करना शुरू कर दीजिए। साथ ही साथ आज के दिन कार्य क्षेत्र में उन्नति के कुछ अवसर, कोई महत्वपूर्ण सलाह, निर्देश, इंफॉर्मेशन, कुछ संकेत आपको किसी व्यक्ति विशेष की तरफ से मिल सकते हैं। ये व्यक्ति विशेष आपके परिवार का कोई वृद्धतम सदस्य हो सकता है, आपका गुरु हो सकता है या आपका मेंटोर हो सकता है। दोनों ही परिस्थितियों में अगर मैं देखूं, चाहे वो घर का व्यक्ति हो या बाहर का, राय आपको बहुमूल्य मिलेगी। अगर आप उसको पॉजिटिवली लेंगे, उसको कैसे अपने जीवन में उतारेंगे, वो आप पे निर्भर करता है कि कैसे आप उससे सक्सेस फैक्टर को डिटरमाइन कर पाएंगे। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।